गाइज जो Tradingtick की वेबसाइट है वो फाइनली बहुत अच्छी तरीके से अपडेट हो चुकी है। गाइज चलिए देखते हैं कि इसमें कौन-कौन से फीचर्स ऐड हुए हैं और क्या नए अपडेट आए हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल गाइज सबसे पहले यदि आप देखेंगे तो इस वेबसाइट का जो मेन पेज है गाइज वो कुछ इस तरीके से आपको दिखाई देता है। और यदि गाइज देखिए बाय डिफॉल्ट तो गाइज इसमें काफ़ी सारे ऑप्शंस है, है ना, तो हम वन बाय वन करके हम सारे ऑप्शंस को कवर करेंगे, इसलिए आप लास्ट तक इस वीडियो को देखते रहिएगा। देखिए सबसे पहले जो मेन वाला पेज है वहीं पे आपको एक डार्क मोड का ऑप्शन मिलता है। पहले क्या था गाइज, ओनली वाइट वाला ये थीम थी, अब गाइज इसमें ब्लैक वाली थीम भी होगी, जिससे क्या है कि यदि आप नाइट में कुछ एनालिसिस करते तो आपके जो आंखों पे इफेक्ट है वो कम पड़ेगा, है ना। तो इसमें कंफर्टेबली जो है आप इसको वॉच कर सकते हैं। देखिए सबसे पहले वाला जो ऑप्शन है फ्यूचर का, फ्यूचर एनालिसिस में यदि आप जाएंगे तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे आपको फ्यूचर oi analysis मिलता है। अब फ्यूचर oi analysis का गाइस मतलब क्या है, फ्यूचर oi analysis में गाइस आपको जो भी हमारे फ्यूचर के स्टॉक है, सौ डेढ़ सौ जो स्टॉक हैं उनमें कौन कौन से स्टॉक में लॉन्ग बिल्डअप हो रहा है, शॉर्ट बिल्डअप हो रहा है, वो चीज़ आपको यहाँ पे देखने को मिलती। अब गाइस ये लॉन्ग बिल्डअप शॉर्ट बिल्डअप क्या होता है, इस वाली वीडियो में मैंने आपको डिटेल्स में बताया कि long buildup, short buildup, short covering ये सब चीज़ें क्या होती, इस वीडियो में मैंने आपको डिटेल्स में बताया। उसके नीचे गाइस कॉल वर्सेस पुट का ऑप्शन आता है। यहाँ पे आप nifty, bank nifty या जिस भी स्टॉक में आप देखना चाहें उसमें देख सकते हैं कि कौन कौन से स्टॉक में लॉन्ग बिल्डअप हो रहा है, शॉर्ट बिल्डअप हो रहा है और कितने कितने बजे हो रहा है। और साथ ही साथ गाइस यदि आपको इसमें हिस्टोरिकल मतलब कि बैक टेस्टिंग करनी तो वो भी आप इसमें कर सकते हैं। सबसे मेन जो टॉपिक आता है हमारा ऑप्शंस का, ऑप्शन में गाइस oi analysis का ऑप्शन मिलता है आपको। पहले क्या हो रहा था गाइस इस वाली वेबसाइट में कि जो ग्रीन वाला आपको दिखाई दे रहा है ये पुट पुट का दिखाई दे रहा था, है ना, लेकिन अब फिर से ये सही तरीके से पूरी तरीके से अपडेट हो गई है वेबसाइट। तो जो ग्रीन वाले बार हैं वो हमारे कॉल राइटर के हैं और जो रेड वाले बायर हैं वो हमारे पुट राइटर के हैं। अब कॉल राइटर का मतलब <clears throat> क्या होता है कि कॉल राइटर वो पर्सन होते हैं जो मार्केट को नीचे ले जाना चाहते हैं और पुट राइटर वो होते हैं जो मार्केट को ऊपर ले जाना चाहते हैं, राइट। अब इसकी मदद से आप मार्केट में कैसे एनालिसिस करेंगे, देखिए आपको देखना है कि ये ग्रीन वाले बार ज़्यादा बड़े हैं या रेड वाले बार ज़्यादा बड़े हैं। ग्रीन वाले बार ज़्यादा बड़े तो इसका मतलब कॉल राइटिंग हो रही, तो हम क्या करेंगे मार्केट में शॉर्टिंग की अपॉर्चुनिटी को फाइंड करेंगे। देखिए ग्रीन वाले बार ज़्यादा बड़े हैं, अब चार्ट पे यदि आप देखेंगे तो ये देखिए मार्केट आज सुबह से गिर रहा है और सुबह से ही डाउन जा रहा है। और साथ ही साथ ये वाली जो चीज़ है गाइस, हमने अपने आप टेलीग्राम जो ग्रुप है उसमें भी आप लोगों को अपडेट किया था कि गाइस आज के दिन में केवल और केवल आपको शॉर्टिंग करनी है। और आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने जो है काफ़ी अच्छा तरह से एक प्रॉफिट भी बुक किया था इसमें। तो गाइस अभी तक यदि आपने टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया तो लिंक डिस्क्रिप्शन में आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें मैं nifty और bank nifty दोनों के लेवल्स जो है आपको मार्केट ओपनिंग होने से पहले ही दे देता हूँ। तो गाइस इस तरीके से आप ओआई को एनालिसिस कर सकते हैं कि कहाँ पे कब सबसे ज़्यादा कॉल राइटर हैं या कहाँ पे सबसे ज़्यादा पुट राइटर हैं।
उसके ऊपर गाइज आपको यहाँ पे open interest, change in open interest दिखाई देता है। यहाँ पे चेंज इन ओपन इंटरेस्ट में आप देख सकते हैं कि कौन कौन सी स्ट्राइक प्राइस से ओपन इंटरेस्ट जो है चेंज हो रहा है, ठीक है गाइज। और साथ ही साथ यदि आपको बैक टेस्टिंग करनी तो यहाँ से आप इसको बैक टेस्टिंग भी कर सकते हैं। अब यदि गाइज इस जो वाइट वाली थीम है इसको आपको यदि डार्क करना है तो ऊपर वाला जो ऑप्शन है उस पर जाके आप यहाँ पे क्लिक करके इसको जो है डार्क मोड पे भी कन्वर्ट कर सकते हैं। अभी आप यहाँ पे देखिए, यदि आप नाइट में एनालिसिस करते हैं मार्केट का, वाई एनालिसिस करते हैं, तो आपको क्या ना आंखों पे इफेक्ट नहीं पड़ेगा और काफी देर तक आप जो है इस, इस वेबसाइट को वॉच कर सकते हैं। देखिए उसके जस्ट बाजू में यहाँ पे गाइज आपको नोटिफिकेशन का भी ऑप्शन आता है कि कौन कौन से, कौन कौन सी चीजें यहाँ पे आ रही हैं, नहीं वो सारी चीजें यहाँ पे नोटिफिकेशन में आपको दिखाई देंगी। पहले क्या था गाइज, यहाँ पे ट्रेंडिंग ओआई था, अब इन्होंने क्या कर दिया, ट्रेंडिंग स्ट्राइक कर दिया। ट्रेंडिंग स्ट्राइक में आपको क्या देखने को मिलता है, देखिए गाइज सबसे ऊपर में आपको यहाँ पे call forty three thousand seven hundred C, forty three thousand eight hundred C, forty four thousand C, तो जो जितने भी सी हैं यहाँ पे, तो आपको केवल और केवल क्या सोचना है, सेलिंग के बारे में सोचना है उस दिन मार्केट में, है ना। अब जब नीचे आप यदि कर्सर लेके आएंगे तो आपको ये चीज यहाँ पे देखनी कि कहाँ पे मार्केट में सेलिंग ज्यादा है और कहाँ पे, पे बाइंग ज्यादा है। यानी कि आपको ये देखना है कि कॉल, कॉल के साइड में नंबर ज्यादा है या फिर पुट के साइड में नंबर ज्यादा है। सबसे ज्यादा यहाँ पे ओआई है 43,800 पे और नौ बज के तीस मिनट में, नौ बज के तीस मिनट पे यहाँ पे बता दिया गया था। अब यदि नौ बज के तीस मिनट पे देखेंगे तो उसके बाद से मार्केट देखिए, देखिए मार्केट आप देखेंगे उसके बाद से कंटिन्यू मार्केट फॉल किया है, गया है कि नहीं गया ना। तो आपको यदि अपनी जो एनालिसिस हो उसको थोड़ा इम्प्रूव करना है मार्केट में, जैसे कि आपकी गलतियां कम हो, तो गाइज आप ना डेटा को एनालिसिस, डेटा के बेसिस पे डेटा को एनालिसिस कीजिए, फिर चार्ट पे एनालिसिस कीजिए। यदि दोनों चीज़ें मैच हो रही हैं तब आप ट्रेड लेंगे तो आपकी जो एक्यूरेसी है वो और भी ज़्यादा इंप्रूव होगी और इससे गाइज आपको एक कॉन्फिडेंस भी आएगा मार्केट इसमें। साथ ही साथ आपको यदि बैक टेस्टिंग करनी तो आप यहाँ पे क्लिक करके बैक टेस्टिंग भी कर सकते हैं। इस ऊपर के साइड में आपको गाइज यहाँ पे सिंबल का ऑप्शन मिलता है, जिस भी चीज़ का आपको ट्रेंडिंग स्ट्राइक देखना है वो चीज़ आप यहाँ पे क्लिक करके देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद वाला जो ऑप्शन आता है कॉल पुट ओआई। देखिए गाइज कॉल पुट ओआई में आपको ये दिखाई देता है कि जो भी जैसे ये चार्ट है, देखिए गाइस जो भी करंट प्राइस चल रहा है मार्केट में उस, उससे 1500 पॉइंट ऊपर 1500 पॉइंट नीचे दोनों के ओआई को कंपेयर किया जाता है यहाँ पे कि कॉल के साइड में कितना ओआई है और पुट के साइड में कितना ओआई है। यदि कॉल के साइड में ये वाला बार ज़्यादा बड़ा है तो आपको क्या सोचना है, सेलिंग के बारे में सोचना है। और यदि गाइस पुट के साइड में ज़्यादा बड़ा है ये वाला, पुट के साइड में यदि ओआई ज़्यादा बड़ा है तो आपको क्या सोचना है, बाइंग के बारे में सोचना है। आप चार्ट की मदद से भी यहाँ पे देख सकते हैं, है ना, कि कॉल का जो ग्रीन वाला लाइन है वो ऊपर है या रेड वाली लाइन ऊपर है, जो भी लाइन ऊपर है आप उस डायरेक्शन में ट्रेड लीजिए, ठीक है। यदि आपको बैक टेस्टिंग करनी तो इसमें आप बैक टेस्टिंग भी कर सकते हैं, या फिर आपको यह अभी क्या दिखाई दे रहा था हमको, यहाँ पे ओ आई चेंज दिखाई दे रहा है, ओ आई ओवरऑल करना है आपको, मतलब टोटल ओ आई है उसको देखना है तो वो भी देख सकते हैं। उसके बाद कॉल पुट का डिफरेंस कितना है वो भी देख सकते हैं। पुट कॉल रेशियो क्या होता है, वो पुट कॉल का डिफरेंस क्या है, पीसीआर का डिफरेंस क्या है, वो चीज़ आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से गाइस आप काफ़ी चीज़ें यहाँ पे डिटेल में एनालिसिस कर सकते हैं। उसके बाद यदि हम देखें नेक्स्ट ऑप्शन तो गाइज आप देख सकते हैं आप में से 98% लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। तो दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि गाइज जब भी मैं कोई नए वीडियो लेके आऊँ तो आप अपडेटेड हो जाएं। चलिए गाइज नेक्स्ट ऑप्शन की तरफ चलते हैं, पुट कॉल रेशियो। यहाँ पे गाइज आप पीसीआर देख सकते हैं, मतलब कि पुट कॉल रेशियो है ना, कि उनमें क्या डिफरेंस है, ठीक है। उसके बाद गाइज नीचे आता है एटीएम प्रीमियम्स। एटीएम प्रीमियम्स यहाँ पे देखते हैं, एटीएम जो करंट जो स्ट्राइक प्राइस है, एटीएम का जो स्ट्राइक प्राइस है वो उनका डिके यहाँ पे दिखाई देता है कि कितना डिके हो रहा है या कितना अप हो रहा है, वो चीज़ आपको यहाँ पे दिखाई देता है। इम्प्लाइड वॉलेटिलिटी है ना, आईवी दिखाई देता है आपको यहाँ पे, कॉल की साइड की आईवी या फिर पुट के साइड की आईवी। आप यहाँ से स्ट्राइक प्राइस को भी चूज कर सकते हैं कि किस स्ट्राइक प्राइस का आपको आईवी देखना है यहाँ पे, ठीक है। इम्प्लाइड वॉलेटिलिटी यहाँ पे आपको शो करता है। फिर उसके बाद multi strike OI, multi strike OI में गाइस आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको पांच यहाँ पे स्ट्राइक प्राइस सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिलता है कि आप देखिए मैं यहाँ पे कुछ स्ट्राइक प्राइस को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। ये देखिए मैंने कुछ यहाँ पे स्ट्राइक प्राइस को सेलेक्ट कर लिया है, है ना। तो इस तरीके से गाइज आप जो है स्ट्राइक प्राइस को सेलेक्ट कर सकते हैं, चार से पांच स्ट्राइक प्राइस को आप ज़्यादा से ज़्यादा सेलेक्ट कर सकते हैं यहाँ पे, है ना। और आपको ओ आई के बेसिस पे भी, मतलब ओ आई कितना किस स्ट्राइक प्राइस पे, वो चीज़ आप यहाँ पे देख सकते हैं लाइव मार्केट में, ठीक। उसके बाद गाइज लॉन्ग एंड शॉर्ट का ऑप्शन आता है यहाँ पे। ठीक है, लॉन्ग एंड शॉर्ट में आपको यहाँ पे दिखाई देता है कि कौन सी स्ट्राइक प्राइस पे लॉन्ग अनवाइंडिंग हो रही है या शॉर्ट बिल्डअप हो रहा है या शॉर्ट कवरिंग हो रही है, क्या हो रहा है वो चीज़ आपको पर्टिकुलर जो जिस भी स्ट्राइक प्राइस का आपको देखना है वो चीज़ आप यहाँ पे लगा के देख सकते हैं। पंद्रह मिनट पे, पाँच मिनट पे, या फिर आपको किसी दिन का बैक टेस्टिंग करना है तो यहाँ पे आप लाइव को अनक्लिक करके और यहाँ पे बैक टेस्ट भी कर सकते हैं। nifty या bank nifty जिसका भी आपको देखना है आप कर सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद प्राइस वर्सेस ओआई का ऑप्शन यहाँ पे दिखाई देता है। आप देख सकते हैं कि कॉल के साइड का जो प्राइस है या पुट का साइड का जो है वो चीज़ आपको यहाँ पे देख, दिखाई देगी। प्राइस के साथ आप देख सकते हैं जिस भी स्ट्राइक प्राइस को आपको देखना है, है ना। सो गाइस उसके बाद आपको यहाँ पे स्ट्रेटजी का ऑप्शन मिलता है। स्ट्रेटजी में आपको स्ट्रैडल है, स्ट्रैंगल है या फिर या फिर गाइज आपको यहाँ पे मल्टी स्ट्राइक स्ट्रेडल है या फिर स्ट्रेडल स्नैपशॉट है, है ना, मतलब काफ़ी तरीके के यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलते हैं। स्ट्रेडल स्नैपशॉट में आपको क्या मिलता है कि जो भी करंट प्राइस है उसका एक स्ट्रेडल क्रिएट होता है और उसके आसपास की जो प्राइजें हैं, जो स्ट्राइक प्राइस है उसको यहाँ पे लेते हैं, उसके बेस पे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि किन स्ट्राइक प्राइस पे क्या-क्या ओपन इंटरेस्ट है। गाइस यहाँ पे जो है उसके बाद आपको बैक टेस्टिंग का ऑप्शन मिलता है कि यदि आप बैक टेस्टिंग करना चाहते हैं किसी पर्टिकुलर टाइम पे, कि यदि गाइज आपने किसी स्ट्राइक में ट्रेड लिया होता इस इस टाइम पे तो हमको क्या रिजल्ट मिलता, वो चीज़ आप यहाँ पे बैक टेस्ट भी कर सकते हैं ना। तो गाइज ये बेसिकली ये मैंने आपको बताया कि Tradingtick के क्या-क्या फीचर्स हैं, है ना। गाइज की जो एक्सप्लेन किया वो आपको समझ आया होगा, और गाइज समझ आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।